नमस्कार, मैं कनक बिष्ट। प्रस्तुत है दोपहर समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में देश विदेश के श्रोताओं के साथ अपने विचार साझा किए। ये मासिक कार्यक्रम की सत्तानवीं और इस वर्ष की पहली कड़ी थी। प्रधानमंत्री ने इस बात पर गर्व व्यक्त किया है कि संयुक्त राष्ट्र ने अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस और अंतर्राष्ट्रीय मोटा अनाज वर्ष मनाने के भारत के प्रस्ताव पर सकारात्मक निर्णय लिया। उन्होंने कहा कि योग और मोटा अनाज दोनों स्वास्थ्य से जुड़े हैं। उन्होंने प्रसन्नता व्यक्त की कि अब लोग बड़े पैमाने पर मोटे अनाज को अपने भोजन में शामिल कर रहे हैं। श्री मोदी ने कहा कि इससे पारंपरिक रूप से मोटे अनाज उपजाने वाले छोटे किसानों पर बहुत प्रभाव पड़ा है। उन्होंने इस बात पर प्रसन्नता व्यक्त की कि किसान उत्पादक संघों और उद्यमियों ने मोटे अनाज को बाजार में उपलब्ध कराने के प्रयास शुरू किए हैं। प्रधानमंत्री ने देहरादून के वत्सल का जिक्र करते हुए कहा कि वत्सल जी ने मुझे लिखा है कि 25 जनवरी का मैं हमेशा इंतजार करता हूं, क्योंकि उस दिन पद्म पुरस्कारों की घोषणा होती है और एक प्रकार से 25 तारीख की शाम ही मेरी 26 जनवरी की उमंग को और भी बढ़ा देती है। नई दिल्ली में ऐतिहासिक विजय चौक पर आज बीटिंग रिट्रीट का आयोजन होगा। इसके साथ ही चार दिन से चल रहे गणतंत्र दिवस समारोह का समापन हो जाएगा। इस अवसर पर शास्त्रीय रागों पर आधारित भारतीय धुनें बजाई जाएंगी। थल सेना, नौसेना, वायुसेना, राज्य पुलिस और केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल के म्यूजिक बैंड उनतीस लोकप्रिय धुनें बजाएंगे। समारोह में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह उपस्थित रहेंगे। इस बार के बीटिंग रिट्रीट में देश का सबसे बड़ा ड्रोन शो भी होगा, जिसमें साढ़े तीन हजार स्वदेशी ड्रोन शामिल होंगे। इन ड्रोन की मौजूदगी से रायसीना हिल्स जगमगा उठेगा। ये ड्रोन महान हस्तियों की आकृतियां भी बनाएंगे और देश में स्टार्टअप की सफलता, युवा शक्ति की तकनीकी क्षमता और भविष्योन्मुखी प्रवृत्तियों को दर्शाएंगे। समारोह का आयोजन बोट लैब्स डायनामिक्स ने किया है। पहली बार बीटिंग रिट्रीट में थ्री की झलक भी मिलेगी। समारोह की शुरुआत अग्निवीर धुन के साथ होगी और इसके बाद अल्मोड़ा, केदारनाथ, संगमधुर, महारानी सतपुरा, भागीरथी और कोंकण सुंदरी की चर्चित धुनें प्रस्तुत की जाएंगी। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू आज राष्ट्रपति भवन के उद्यान उत्सव 2023 का उद्घाटन किया। इस उद्यान में दर्शक कई अन्य आकर्षणों के साथ साथ ट्यूलिप के फूलों की समय समय पर खिलने वाली बारह अनूठी प्रजातियां देख सकेंगे। इस बार ये उद्यान लगभग दो महीने के लिए खुला रहेगा। आम जनता के लिए ये प्रत्येक सोमवार को छोड़कर 31 जनवरी से 26 मार्च तक खुलेगा। 28 से 31 मार्च तक विशेष श्रेणी के दर्शकों को प्रवेश दिया जाएगा। 28 मार्च को किसान, 29 मार्च को दिव्यांगजन, 30 मार्च को रक्षा बल, अर्धसैनिक बल और पुलिसकर्मी के लिए और 31 मार्च को महिलाओं, विशेष रूप से स्वयं सहायता समूह की जनजातीय महिलाओं के लिए खुलेगा। दर्शकों के लिए प्रतिदिन सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे तक छह स्लॉट रखे गए हैं। लोग ऑनलाइन बुकिंग के माध्यम से अपने स्लॉट बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग W W dot राष्ट्रपति सचिवालय पर की जा सकती है। स्वतंत्रता के पिछहत्तर वर्ष के उपलक्ष्य में मनाए जा रहे आज़ादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत राष्ट्रपति ने इस उद्यान को अमृत उद्यान का नाम दिया है। दर्शक राष्ट्रपति भवन का उद्यान देखने के अलावा बुधवार से रविवार तक राष्ट्रपति भवन भी देख सकते हैं। साथ ही मंगलवार से रविवार तक राष्ट्रपति भवन के संग्रहालय को भी देखा जा सकता है। इसके अतिरिक्त राजकीय अवकाश को छोड़कर प्रत्येक शनिवार को राष्ट्रपति के अंगरक्षकों के चेंज ऑफ गार्ड समारोह को भी देख सकते हैं। उत्तराखंड में रविवार तड़के से मौसम ने एक बार फिर करवट बदल ली है। बीते दो दिन की तेज धूप के बाद आज आसमान पर घने बादल छाए हुए हैं। ऊंचाई वाले इलाकों में बारिश और बर्फबारी की सूचना है। मौसम विभाग ने रविवार और सोमवार को बारिश और बर्फबारी का पूर्वानुमान व्यक्त करते हुए बीते रोज की एडवाइजरी जारी कर दी थी। राज्य मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार एक पश्चिमी विक्षोभ उत्तराखंड को प्रभावित कर रहा है। इसके प्रभाव से आज गढ़वाल मंडल में अधिकांश स्थानों पर, जबकि कुमाऊं मंडल में अनेक स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश और बर्फबारी होगी। 2500 मीटर और उससे अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्रों में हिमपात की संभावना है। वहीं कल सोमवार को प्रदेश में अधिकांश स्थानों पर बारिश और 2200 मीटर व उससे अधिक ऊंचाई पर बर्फबारी होगी। इसके साथ ही राज्य के मैदानी क्षेत्रों में दोनों दिन कहीं कहीं तेज बौछार और ओलावृष्टि हो सकती है। 31 जनवरी से राज्य में मौसम आमतौर पर साफ रहेगा। जोशीमठ के भूधसाव प्रभावित क्षेत्रों के लोगों के लिए थोड़ा राहत भरी खबर है। राज्य सरकार की ओर से कहा गया है कि जोशीमठ में अब दरारों वाले भवनों की संख्या में बढ़ोतरी नहीं हो रही है। यही नहीं, जमीन से फूट रहे पानी का डिस्चार्ज भी अब घटकर 170 एलपीएम हो गया है, जबकि 6 जनवरी को ये डिस्चार्ज 540 एलपीएम था। आपदा प्रबंधन सचिव रंजीत सिन्हा ने बताया कि प्रभावित क्षेत्रों में अग्रिम राहत के तौर पर तीन करोड़ पचास लाख रुपए वितरित किए गए हैं। ये राशि 233 प्रभावितों को दी गई है। 105 प्रभावित किराएदारों को भी बावन लाख पचास हजार रुपए तत्काल राहत के तौर पर दिए गए हैं। उन्होंने बताया कि अभी तक 248 परिवार सुरक्षा के दृष्टिगत अस्थायी रूप से विस्थापित किए गए हैं। प्रदेश में गिरोह बनाकर पशुओं की तस्करी रोकने के लिए कड़े कदम उठाने का फैसला लिया गया है। पुलिस गौ तस्करों के खिलाफ गैंगस्टर एक्ट के तहत कार्रवाई की जाएगी। ये जानकारी पुलिस महानिदेशक अशोक कुमार ने दी। उन्होंने बताया कि सभी जिला पुलिस प्रमुखों को इस संबंध में निर्देश दिए गए हैं। उन्हें कहा गया है कि गौवंश संरक्षण अधिनियम 2007 से संबंधित अभियुक्तों पर गिरोहबंद अधिनियम भी लगाया जाए। दोपहर समाचारों में बस इतना ही। नमस्कार।